साथियों, जीवन के पग पग पर खण खण में ऐसा कितना कुछ है जिसे भारत और इंडोनेशिया ने मिल करके अब तक सहज कर रखा है बाली की ये भुमी महर्शी मारकंडे और महर्शी अगच्च के तब से पवित्र है भारत में अगर हिमालय है तो बाली में आगुंग परवत है भारत में अगर गंगा है तो बाली में तीर्था गंगा है हम भी भारत में हर शुपकार्य का स्री गनेश करते हैं यहां भी स्री गनेश घर गर विराजमान है सार्वजनी स्थानों पर शुपता भेला रहे हैं पुर्णिमा का व्रत एकादशी की महिमा त्रिकाल संध्या के जरिये सूरिय उपास्ता की परंपरा मा सरस्वती के रूप में ज्यान की आरादना अंगिरित चीजें हम कह सकते हैं ऐसी बहुत सी बाते हैं जो हमें जोडे रखती हैं जोडती रहती हैं बाली का जन जन महाभारत की गाथाओं के साथ बड़ा होता है और मैं तो द्वार का दिश भगवान कर्शन की धरती गुजरात से या पुला बड़ा हूँ मैं तो जीवन महीं पिता हुआ है बाली के लोगों की जैसी आस्था महाभारत के लिए है भारत में लोगों की बेशी आत्मियता बाली के लोगों के लिए भी है आप यहाँ पर भगवान विश्णू और भगवान राम की आनाधना करते हैं और हम जब भारत में भगवान राम की जन्व भूमी पर भव्य वराम मंदिर की नीव रखी जाती है, तो इंडोनेशिया की रामायन परंपरा को भी गर्व से याद करते हैं। कुछ साल पहले जब भारत में रामायन फेस्टिवल का आयोजन हुआ था, तो इंडोनेशिया के भी कई कलाकार यहां से कई कलावरद्ल भारत आये थे। और एमदाबाद में, हैदराबाद में, लखनों में, अनेक शहरों में, वो अपना कारकम करते करते वो अयुद्या आये थे, उनका आखरी समापन कारकम अयुद्या में हुआ था, और बहुत भावाई हुई थी, हिंदुस्तान में जहां गए, अख्मार भरे पड़े रहते से, भाई और भेनों, बाली में ऐशा सायद ही कोई व्यक्ति होगा, जिसकी अभिलासा नहीं होगी, कि अपने जीवन में एक बार, अयोध्या या द्वारिका के दर्शन न करें, ऐशा सायद कोई भी इंसान नहीं होगा, भारत में भी लोग, प्रम्बानन मंदीर और गरूर विष्णो के इनकाना की भग्वप्रतिमा के दर्शन करने के लिए, बहुत ही इत्सुक रहते हैं, कोरोना काल से पहले एक साल में ही पांच लाग से ज़्यादा भारतियों का अकेले बाली आना ही इसकी गवाई देता है,